ओम नमस्षिवाईव पोधों के बीज होते हैं अगर उन्हें ठीक से सीचा ना जाए तो वो काम नहीं करते बिल्कुल ऐसे ही किसी बीज मंत्र को सिद्ध करने के लिए आपको इस मंत्र की आवश्यक्ता अवश्य होगी बिना इसके आपका बीज मंत्र काम नहीं करेगा चाहे वो कोई भी बीज मंत्र हो चाहे लक्ष्मी का हो चाहे वश्यकरन का हो या काम देव का हो किसी का भी हो उससे पहले आपको इस बीज मंत्र को सिद्ध करना होगा और सिद्धी के लिए आपको इस मंत्र की आवश्यक्ता जरूर पड़ेगी तो जब भी ग्रहन काल हो या फिर कोई भी ऐसा शुब मुहरत हो जब आपको लगी कि आप आज इसको सिद्ध कर सकते हैं तो एक छोटा सा हवन करें और उस हवन में राई और नमक ले राई नमक के साथ आपको इसका हवन करना होगा 108 बार राई नमक और कुछ लकड़ी हैं लकड़ी आम की हो तो भी चलेंगी या नीम की हो तो भी चलेंगी इन दोनों में से आप कोई भी ले सकते हो और इस मंतर का 108 बार आपको जाब करना है 108 बार जाब करने के बाद आप उस मंतर का जाब शुरू किजे जिसको आप सिद्ध करना चाहते हैं जो भी आपका बीज मंत्र है तो देखते ही देखते आपको सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी जैसी आप इसका जाप खतम करते हैं क्योंकि ये एक सिद्ध मंत्र है जो कि किसी भी बीज मंत्र में जान डाल सकता है अधिक जानकारी के आप लाइं 284 25 पर धन्यवाद